अगर आपको गिनती याद है ना, एक दो तीन चार पाँच छह, तुरंत इसको English में translate कर सकते हैं। देखिए कैसे, सबसे पहले क्या लिखेंगे? जीरो, उसके बाद का एक, उसके बाद का दो, फिर तीन, फिर चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, ओकर बाद प्लस, ओकर बाद सब्जेक्ट। जितना बड़ा sentence होगा उसके हिसाब से लिख लेना। समझ में आ गया? अब देखिए क्या करना है, इधर से लास्ट से अंत से इसको लिखेंगे जीरो, ओकर बाद एक, ओकर बाद दो, ओकर बाद तीन, ओकर बाद चार, पांच, फिर छ, फिर सात। और ये क्या है? ये है आपका सब्जेक्ट। सब्जेक्ट हमेशा शुरू में होता है। हिंदी के sentence में सब्जेक्ट हमेशा शुरू में होता है। सब्जेक्ट किसको बोलते हैं? काम करने वाले बंदे को, काम करने वाले व्यक्ति को सब्जेक्ट बोलते हैं। और सब्जेक्ट कहाँ मिलेगा? हमेशा शुरू में। समझ में आ गया? तो सबसे पहले क्या लिखना है? सब्जेक्ट। उसके बाद कहां से शुरू करेंगे? जीरो से शुरू करेंगे और पीछे से आगे की तरफ चलेंगे, पूरा sentence सही हो जाएगा। देखो सबसे पहले क्या लिखेंगे? वह के लिए क्या लिखा था? ही। उसके बाद किसका नंबर? जीरो। जीरो में क्या है? है। तो वह के साथ अगर है लगल है ना तो उसके लिए क्या आता है? इज। समझ में आ गया? अब देखिए कहां पहुंच गए? रहा है ना, तो इसके लिए क्या लगता है? आईएनजी। इसके लिए क्या यूज कीजिएगा? आईएनजी। और ये किसमें ऐड होगा? तो आगे वाला में ऐड कर देना है बस। तो खेलना के क्या होता है? Play, P L A Y, play हो गया। उसमें क्या लगा देना है? आईएनजी, प्लेइंग हो गया। उसके बाद कहां जाएंगे? Cricket, C R I C K E T. अब देखिए के साथ के क्या लिखेंगे? विथ। समझ में आ गया? अब कहां पहुंच गए? दोस्त के पास, पांचवा नंबर ना, दोस्त के क्या होता है? फ्रेंड, एस लगा देंगे क्या बहुत सारा है। फिर कहां पहुंच गए? छठा पर, नीचे, नीचे का क्या होता है? अंडर हो गया। अब कहां? सातवां ना, ये है पेड़, पेड़ को क्या लिखेंगे? The tree, the tree. ये हो गया पूरा sentence, पढ़ लो। He is playing cricket with friends under the tree. आसानी से हो गया ना, ऐसे काम करना है, हो जाएगा।